हेलो स्टूडेंट्स, आज हम क्लास फिफ्थ का यूनिट थ्री का चैप्टर myshadow पढ़ेंगे, यानी मेरी परछाई, myshadow. तो चलिए शुरू करते हैं। Do you know whenever there is light someone follows you? क्या आपको पता है जब भी उजाला होता है कोई आपके पीछे पीछे चलता है? Have you ever wondered who it is? क्या आपने कभी जानने की कोशिश की है कि वो कौन है? तो पहचानिए वो कौन है जो आपके पीछे पीछे चलता है जब भी उजाला होता है, और जब भी अंधेरा हो जाता है तो वो मर जाता है, यानी नहीं रहता। कौन है वो? जी हाँ, बिल्कुल, वो है आपकी शैडो यानी परछाई। और उसी से रिलेटेड आज हमारी पोयम है, रीड एंड इंजॉय। तो चलो हम पढ़ते हैं और इसको इंजॉय करते हैं। I have a little shadow that goes in and out with me. मेरी एक छोटी सी परछाई है जो हमेशा मेरे साथ रहती है, चाहे मैं अंदर जाऊं चाहे मैं बाहर जाऊं। And what can be the use of him is more than I can see. और जितना मुझे लगता है उसका काम है, उसका काम बस इतना है कि मैं उसे देख सकती हूँ, और तो उसका कोई भी काम नहीं है। He is very very like me from the heels up to the head. वो एकदम मेरी तरह है, जमीन से यानी मेरे पैरों से लेकर सिर तक वो एकदम मेरी तरह दिखती है। And I see him jump before me when I jump into my bed. और जब मैं अपनी बेड पर कूदता हूँ तो वो मेरी परछाई, मेरी शैडो मुझसे पहले कूद जाती है। जैसे ये यहाँ पर कूद रही है और इसकी परछाई इससे पहले कूद गई। इस तरीके से मुझे अपनी परछाई दिखती है। अब हम आगे पढ़ेंगे। The funniest thing about him is the way he likes to grow. और सबसे मजाकिया चीज़ उसके बारे में ये है कि वो कैसे बढ़ती है। Not at all like proper children, which is always very slow. वो एकदम प्रॉपर चिल्ड्रन, एक ठीक बच्चे की तरह नहीं बढ़ती। वो कभी बहुत बड़ी हो जाती है, कभी बहुत छोटी हो जाती है। वो एक बच्चे की तरह धीरे-धीरे नहीं बढ़ती। जैसे यहाँ पर देखिए कितनी बड़ी परछाई बन चुकी है। For he sometimes shoot up taller like an Indian rubber ball. कभी-कभी तो वो इतनी लंबी हो जाती है कि ऐसा लगता है एक रबर की बॉल है। And he sometimes gets so little that there's none of them at all. और कभी-कभी वो इतनी छोटी हो जाती है कि पता ही नहीं चलता कि वो है भी। One morning very early before the sun I was up. एक दिन मैं बहुत जल्दी उठ गया जब सूरज भी नहीं निकला था। I rose and found the shining dew on every buttercup. मैं जगा और बाहर जाकर मैंने देखा कि हर एक फूल पर हर जगह पानी की ओस है। But my little lazy shadow like an errant sleepy head. लेकिन जो मेरी छोटी सी आलसी परछाई थी, वो अभी तक सो रही थी। Had stayed at home behind me and was fast asleep in bed. और मेरी आलसी परछाई अभी तक घर पे बिस्तर पर पड़ी सो रही थी। तो ये हमारी पोयम थी। कौन सी? myshadow, मेरी परछाई। और इसके पॉइंट हैं रॉबर्ट लॉयस स्टीवेंसन। तो I hope आपको ये पोएम अच्छी लगी होगी। अब हम देखेंगे इसके new words. Indian rubber ball. तो रबर बॉल का मतलब होता है a ball that can bounce very high, एक ऐसी बॉल जो कि बहुत ऊंचा कूद सकती है। अब हम बटर कप का मतलब पढ़ेंगे। बटर कप का मतलब है अ येलो फ्लावर, एक पीला फूल। अरेंट, अरेंट का मतलब बैड यानी बेकार। Arrant sleepy head completely inattentive यानी पूरी तरीके से आलसी। तो ये हमारे न्यू वर्ड्स थे। हमने यहाँ पर कुछ न्यू वर्ड्स जाने और इन्हें पहली बार पढ़कर इनका मतलब भी समझा। तो ये आपकी पोयम थी myshadow. आई होप आपको अच्छे तरीके से समझ आई होगी। अगर आपको इस पोयम में कुछ भी समझ नहीं आया तो आप लोग मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक करना, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलेगा, जिससे वो भी इस पोयम को समझ सकें। And thank you for watching.